हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम जानेंगे abacus क्या है और इसे बच्चे कैसे सीखते हैं। ये abacus टूल है, इसे हम abacus कहते हैं। इसमें बच्चा fast fast addition, subtraction, multiplication, division करना सीखता है। इसे हम बीड्स कहते हैं। ये अपर बीड्स हैं और ये लोअर बीड्स है। इसे हम अपर बीड्स कहते हैं, इसे हम लोअर बीड्स कहते हैं। लोअर बीड्स की वैल्यू होती है वन, टू, थ्री, फोर और अपर बीड्स की वैल्यू होती है फाइव। लोअर बीड्स की वैल्यू होती है वन, टू, थ्री, फोर और अपर बीड्स की वैल्यू होती है फाइव। बीड्स को अप डाउन करने के लिए हमेशा हमें थंब और इंडेक्स फिंगर का यूज करना चाहिए। One, two, three, four down. इसे हम आंसर बार बोलते हैं, मिडिल बार भी बोलते हैं, आंसर बार। इसे हम आंसर बार कहते हैं। हमारे आंसर बार को कोई भी बीड्स अभी टच नहीं कर रही है। हमारे आंसर बार को कोई भी बीड्स अभी टच नहीं कर रही है, तो हमारा आंसर हुआ जीरो, मतलब कुछ भी नहीं। लेकिन अभी वही लोअर बीड्स की वैल्यू वन है। ये आंसर बार को टच किया तो इसका आंसर वन, इसका टू, थ्री, फोर, ये फोर है तो हमारा आंसर आया फोर। फाइव तो five, five one six, five one seven, five one six seven eight, हमारा आंसर एट है। Five one six seven eight nine, तो हमारे आंसर नाइन आ गए। आइए हम फिर से देखते हैं बीड्स की वैल्यू क्या होती है। बीड्स की वैल्यू होती है one, one, two, three, four down. Upper beads की वैल्यू होती है फाइव। हमारे आंसर बार को ये बीड्स टच कर रहा है तो इसलिए हमारा आंसर आया five. Five one six, five two seven, अभी हमारा आंसर जीरो है। Five three eight, five four nine, तो हमारा आंसर नाइन हुआ। ये बीड्स की वैल्यू होती है वन टू थ्री फोर, ये फाइव।